नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। और आज आपके लिए लेटेस्ट अपडेट आया है, एएआई की तरफ से आ चुका है और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से ये रिक्रूटमेंट है। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के कमेंट आ रहे थे कि एयरपोर्ट में टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट्स के लिए कब रिक्रूटमेंट आएंगी। सो फाइनली वो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट कर दिया गया है और ऑफिशियल नोटिफिकेशन है 2022 का। लेटेस्ट वैकेंसीज हैं अभी जो आउट हुई हैं, कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आगे मैं आपको वीडियो में देने वाला हूं। सो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसी के साथ बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे आपको हर एक लेटेस्ट रिक्रूटमेंट अपडेट्स आपके मोबाइल में मिलते रहें। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ रिक्रूटमेंट अपडेट के ऊपर और वहीं पर जाके सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ। और हमारी वेबसाइट जो कि triple W dot Clory dot com है, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, उससे आपको लेटेस्ट जॉब रिलेटेड अपडेट्स जो हैं वो मिलते रहेंगे और चेक करके आप अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए ले चलता हूँ रिक्रूटमेंट अपडेट के ऊपर। सबसे पहले अगर हम बात करें, ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो है एएआई की तरफ से आउट किया गया है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से। इसके अंदर मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन मोड जो रहेगा, आपको सिर्फ और सिर्फ ऑनलाइन अप्लाई करना है, एक ही मोड है, कोई भी अदर मोड अप्लाई करने का नहीं है। इसके अंदर बिल्कुल रेगुलर वैकेंसीज रहने वाली हैं। सैलरी की अगर मैं बात करूं तो थर्टी वन थाउजेंड से लेके वन लाख टेन थाउजेंड तक आपकी सैलरी इसके अंदर रहने वाली है। अब बात करते हैं, अप्लाई करना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है, आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा। और इसके अंदर जो वैकेंसीज आउट करी गई हैं, सबसे पहले वैकेंसीज की ही हम लोग बात कर लेते हैं। दो तरह की वैकेंसीज हैं। सबसे पहले जूनियर असिस्टेंट की वैकेंसी आउट करी गई है जो कि फायर सर्विसेज के अंदर है। नेक्स्ट जूनियर असिस्टेंट ऑफिस की वैकेंसीज है और एंड में सीनियर असिस्टेंट अकाउंट्स की वैकेंसीज हैं। उसके बाद सीनियर असिस्टेंट ऑफिशियल लैंग्वेज की वैकेंसीज जो है वो आउट करी गई हैं। इसके अंदर जूनियर असिस्टेंट की बात करूँ तो 142 वैकेंसीज हैं और अगर हम बात करें सीनियर असिस्टेंट की तो 14 वैकेंसीज टोटल जो है वो आउट करी गई हैं। इसके अंदर आपका पे स्केल जो है जूनियर असिस्टेंट के लिए 31,000 से लेके 92,000 है और सीनियर असिस्टेंट के लिए 36,000 से लेके वन लाख टेन थाउजेंड तक आपकी सैलरी जो है वो पर मंथ रहने वाली है। अब इसके लिए एलिजिबिलिटी की अगर हम बात करें, 18 ईयर मिनिमम आपकी एज है और 30 ईयर तक है आपकी मैक्सिमम, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अंदर आपको जो फ़ी पे करनी है, जो अनरिजर्व कैटेगरी वाले कैंडिडेट हैं उनको वन थाउजेंड रुपीज़ पे करना है, एस सी एस टी और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एटी वन रुपीज़ आपको पे करने होंगे। नेक्स्ट अगर बात करें हम इसके अंदर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। मुझे लगता है इसके लिए बहुत सारे कैंडिडेट एलिजिबल होंगे और आप अप्लाई भी करेंगे। और उसके बाद ऑनलाइन आपका एग्जामिनेशन होना है और फाइनल आपकी इंटरव्यू के बेसिस पे सिलेक्शन इसके अंदर होने वाली है। तो उन्होंने मेंशन नहीं किया, इन दोनों में से आपका कोई भी एक भी हो सकता है और दोनों भी हो सकते हैं, तो उसके लिए ज़रूर अप्लाई कर लीजिएगा। बाकी इन्फॉर्मेशन आपको मिल ही जाएगी। अब बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे, वहाँ से आपको इनकी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, पूरा डिटेल में लिखा हुआ है, पढ़ के आप उनकी वेबसाइट पर जाएंगे। और चाहे प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट नौकरी हो, उसके लिए आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करनी है अपनी।
अपना mobile number, email ID fill करके रजिस्टर कर लेंगे। नेक्स्ट स्टेप जो है इसके अंदर रहने वाला है वो आपको अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, डिटेल्स मेंशन करनी है और अपना अपलोड करके डॉक्यूमेंट सबमिट कर देना है। इससे आपकी पूरी डिटेल सबमिट हो जाएगी, अप्लाई सक्सेसफुली हो जाएगा। और लास्ट में आपको अपनी एप्लीकेशन फ़ी ऑनलाइन जो कि debit card, credit card, net banking से पे कर सकते हैं। तो ये था आज का नोटिफिकेशन जो कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से आउट हुआ है। मिलूंगा आपका नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद जी।